Hello everyone, welcome to Jay Academy. एक बार सभी मेरे प्यारे प्यारे बच्चों का स्वागत है फिर से Jay Academy के शानदार प्लेटफॉर्म पे। जैसा कि RUHS के एग्जाम डेट आ चुकी है मेरे प्यारे बच्चों, और उसके वन शॉट के फॉर्म में हम पूरा complete syllabus physics chemistry biology जो है वो रिवाइज कर रहे हैं। बहुत सारी क्लासेस आ चुकी हैं। आज जो केमिस्ट्री में डिस्कशन का टॉपिक है वो है Chemical Kinetics, यानी रसायन बल गति की किस हिसाब से अभिक्रियाओं की दर निर्धारित होती है, क्या इसके अंदर पढ़ना है, पॉइंट टू पॉइंट बात करेंगे because 45 मिनट एक घंटे के अंदर इस क्लास को खत्म करना है। एक घंटा आई थिंक बहुत ज़्यादा है इस चैप्टर के लिए। 45 मिनट में इस क्लास को ओवर करेंगे ताकि और वही सब चीज़ें पढ़ेंगे जो एग्जाम में पूछी जाती है, ठीक है। अननेसेसरी अनवांटेड यानी कि बिना काम की चीज़ें बिल्कुल भी नहीं पढ़ेंगे, सीधा पॉइंट पे आके बात करेंगे अपन, क्योंकि अभी का टाइम वो टाइम है जहां पे आपको सीधा पॉइंट पे आके ही बात करनी है। ऐसा भी नहीं है कि हम इस चैप्टर में रेगुलर क्लास की तरह चार लेक्चर लगा दें, यानी कि उसको करीब करीब पढ़ने में आठ घंटे लगा दें, ऐसा भी अपने को नहीं करना है। अभी सिर्फ अपने पास में 45 मिनट में अपने को वहां फोकस करना है जहां से एग्जाम में क्वेश्चन हाईली पूछे जाते हैं, जो हॉटस्पॉट होते हैं क्वेश्चंस के, वहां अपने को जाके हिट करना है। अब क्या इससे क्वेश्चन बनते हैं वो सारे के सारे अपन ने यहाँ पे पढ़ते चलेंगे। तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले Chemical Kinetics के अंदर। तो इंपॉर्टेंट टॉपिक जो टच होते ही है वो है हमारे पास में रेट या velocity of a chemical reaction. First of all तो किस टाइप की रिएक्शन इसमें पढ़ी जाती है बेटा? जनरली Chemical Kinetics में अगर मैं बात करूं तो काइनेटिक्स में हम मॉडरेट रिएक्शन को पढ़ते हैं। किसमें पढ़ते हैं? मॉडरेट रिएक्शंस को। यहाँ पे मॉडरेट रिएक्शन जिसकी स्पीड जो है वो मॉडरेट होती है उसी रिएक्शन को पढ़ते हैं। फास्ट रिएक्शन एंड स्लो रिएक्शन इसमें नहीं पढ़ी जाती। फास्ट रिएक्शन कौन कौन सी हो गई हमारी? जैसे फास्ट रिएक्शन हमारे पास में होती है कौन कौन सी? एसिड बेस की जो रिएक्शन है, एसिड बेस रिएक्शन है वो फास्ट रिएक्शन है। उसके बाद में स्लो रिएक्शन में अगर मैं बात करूं तो स्लो रिएक्शन में कौन कौन आते हैं? जैसे रस्टिंग हो गई यानी जंग लगना, तो जंग लगना क्या है? एक स्लो रिएक्शन है। तो इन दोनों टाइप की अभिक्रियाओं को हम यहाँ पे नहीं पढ़ते। यहाँ पे जो मध्यम वेलोसिटी, मध्यम वेग की जो अभिक्रियाएं होती है उनको पढ़ा जाता है। यहाँ तक बात आई थिंक आपके समझ में आ रखी है, क्लियर है। अब अगर हम बात करें किसको देखते हुए आगे, अब यहाँ से वेलोसिटी देखनी तो है, यहाँ वेलोसिटी देखनी है, वेग देखना है अभिक्रिया का, कहाँ पे? हमारे मध्यम आकार की, मध्यम वेग के अभिक्रियाओं के अंदर। अब इसमें अगर मैं बात करें मध्यम वेग के अंदर बात करें तो सिंपल सीधी हमको कुछ बात समझ में आती है कि सर वेग कैसे निकालेंगे। तो वेग हमने क्या पढ़ा था, स्पीड क्या होती है भाई अपनी, डिस्टेंस अपॉन टाइम, यानी क्या हो गया अपना विस्थापन बटा समय, अगर चाल है तो दूरी बटा समय। तो अब यहाँ पे दूरी किस हिसाब से निकालेंगे? यहाँ दूरी निकालेंगे क्रियाकारक उत्पाद में बदलेगा, तो कितना क्रियाकारक उत्पाद में बदल गया, कितना रिएक्टेंट प्रोडक्ट साइड में चला गया, वही उसकी क्या है डिस्प्लेसमेंट या डिस्टेंस है। तो यानी जो रेट होती है वो क्या होती है, चेंज ऑफ कंसंट्रेशन, यानी सांद्रता में परिवर्तन बटा उस परिवर्तन में लगा समय। ये क्या हो गया हमारे पास में रेट। अब सांद्रता कैसे निकालते हैं, कंसंट्रेशन कैसे निकालते हैं, सॉल्यूशन में पढ़ा है हमने, मोल कॉन्सेप्ट में पढ़ा है क्या, मोल पर लीटर के हिसाब से निकालते हैं। मोलारिटी हो गई, देखो ये गौर से कोई मोलारिटी है, तो मोलारिटी क्या आप, अपने आप में क्या है, एक सांद्रता है। ओके, तो मोलारिटी अपॉन सेकंड हो गया, तो ये निकल गई। तो molarity mole litre inverse second inverse, तो ये क्या आ गई, ये हमारे पास में रेट का क्या आ गया, मात्रक आ गया। अगर वहीं इस लीटर को मैं डेसीमीटर क्यूब भी लिख सकता हूँ, तो यहाँ पे अभी भी क्या है, ये सिमिलर है। तो यहाँ बस कंफ्यूज मत होना, कोई कई बार मैंने आपको बोला RUHS के एग्जाम में ये पैटर्न रहा है कि वो आपसे सिमिलरिटी पूछता है, आपसे वो यूनिट्स पूछता है, ये ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पे ये रेट निकालने का सिंपल सा फंडा हो गया। अब आपसे वहां पे देगा कि कंसंट्रेशन पहले इतनी थी और अभी इतनी हो गई, तो यानी हमको चेंज देगा वो, बस अपने को माइनस करके चेंज निकालना है, परिवर्तन निकालना है, और इतनी देर में हो गया, पंद्रह सेकंड में हो गई अभिक्रिया, बीस, बीस सेकंड में हो गई, डेढ़ मिनट में हो गई, यानी कि नब्बे सेकंड। ध्यान रखना समय को यहाँ पे आपको पुट करना है किसके अंदर, सेकंड्स के अंदर, सेकंड्स में इसको वैल्यू, वैल्यू को रखना है। अब आगे आते हैं, जैसे type of rates of chemical reaction के बारे में बात करें। अपने पास में कोई अभिक्रिया है जो रिएक्टेंट से पी जा रही है, यानी क्रियाकारक से उत्पाद की तरफ जा रही है। किधर जा रही है, क्रियाकारक से उत्पाद की तरफ जा रही है। ओके, तो क्रियाकारक से उत्पाद की तरफ अगर कोई अभिक्रिया जा रही है, इसके बारे में बात करें तो यहाँ पे दो टाइप की रेट होती है हमारे पास में। एक होती है औसत रेट, क्या होती है, औसत रेट। तो औसत रेट के अंदर मैं बात करूं तो औसत अभिक्रिया की जो दर होती है उसको क्या बोलते हैं हम, total change in concentration. Total मतलब क्या, टोटल जितना भी कंसंट्रेशन में चेंज हुआ है, जितना भी सांद्रता में परिवर्तन हुआ है और उस परिवर्तन में लगा टोटल समय, वो हमारा क्या आएगा, टोटल एवरेज रेट आ जाएगा। क्या आ जाएगा, टोटल एवरेज रेट आ जाएगा। तो टोटल चेंज इन कंसंट्रेशन यानी कि सांद्रता में परिवर्तन कितना हुआ, टोटल जितना भी सांद्रता में परिवर्तन हुआ और जितने समय में हुआ उसका अनुपात ही क्या कहलाएगा हमारा, औसत वेग कहलाएगा या औसत दर कहलाएगा, औसत चाल कहलाएगा, किसका, अभिक्रिया का। अब यहां बात करें, जैसे ये ग्राफ हो गया। अब आपको पता है हमारे पास में अगर मैं ग्राफ बनाऊं तो आप देख पाओगे कि यहां पे मैं क्या कर रहा हूं, यहां पे हमारे क्रियाकारक या उत्पाद है और यहां समय है। तो समय के साथ में क्या होगा, उत्पाद तो बढ़ेगा, समय के साथ में उत्पाद बढ़ेगा, जबकि समय के साथ में क्रियाकारक यहां कहीं होगा तो समय के साथ में क्रियाकारक क्या होगा, घटेगा। तो ये वाला ग्राफ किसके लिए है, ये वाला ग्राफ किसके लिए है, घट रहा है तो ये वाला क्रियाकारक के लिए, या फिर मैं बोल दूं कि रिएक्टेंट के लिए है। और जो रेड वाला ग्राफ है वो किसके लिए, मेरा उत्पाद के लिए, क्योंकि लगातार इसकी सांद्रता बढ़ रही है, इसका अमाउंट बढ़ रहा है, इसकी मात्रा बढ़ रही है। और अभिक्रिया के अंदर अंत में समय के साथ साथ क्या होगा, उत्पाद बढ़ेगा, क्रियाकारक घटता चला जाएगा। तो ये ग्राफ बनता है हमारा। यहां तक क्लियर है सारी बातें। अब यहां देखो ये किसका ग्राफ है सर, ये तो हमको साफ दिख रहा है क्रियाकारक का ग्राफ है। तो ये क्रियाकारक का ग्राफ है। तो क्रियाकारक की सांद्रता यहां कुछ और थी, यहां कुछ और है, ठीक है, और यहां कुछ और है। ये तीन बिंदु दिए गए हमको।
C one, C to और सी थ्री। अब आप देखो हमको परिवर्तन निकालना है, तो एवरेज औसत, औसत क्या होती है, परिवर्तन कितना हुआ। तो मान लो सी वन और सी टू के बीच में ही हमको बात करनी है इन दो पॉइंट पे, तो अंतिम क्या है सी टू, तो C two minus C one और यहाँ पे क्या लिखा T two minus T one, ये निकाल लिया हमने। अगर मान लो उसने पूछा होता ये सी वन, ये सी टू और ये सी थ्री होता, तो मैं क्या करता C three minus C two और टी माइनस टी वन, इस तरीके से निकालता। तो यानी क्रियाकारक में हुआ परिवर्तन टोटल और उस, उस परिवर्तन के दौरान लगा कुल समय क्या कहलाएगा हमारा, औसत वेग कहलाएगा। तो यही मेरा क्या है, औसत अभिक्रिया का वेग है। क्लियर है यहां तक बातें पक्की पक्की। अब अगर आगे देखें इंस्टेंटेनियस क्या होती है, यानी तात्क्षणिक। ये तो पहला वेग हो गया, दूसरा वेग, ये पहला वेग हो गया, दूसरा वेग कौन सा होता है हमारा, तात्क्षणिक। तो तात्क्षणिक जो वेग है ये क्या होता है बेटा जी, तात्क्षणिक वेग को समझो, ये आपका औसत नहीं होता। जैसे आप लोगों ने बाइक चलाई होगी, स्कूटी चलाई होगी मेरे प्यारे प्यारे बच्चों ने। अब आप लोग जब बाइक और स्कूटी चलाते हो, ठीक है, या कुछ बच्चे फोर व्हीलर्स भी चलाते हैं, तो अब आप वहां देखो कि जनरली क्या होता है कि जब आप मान लो गाड़ी चला रहे हो और मैंने आपको फोन किया कि बेटा बंटी आप गाड़ी चला रहे हो, आपकी स्पीड क्या है, तो आपने बोला सर मैं तो ऑन एन एवरेज घर पे साठ किलोमीटर पर आवर की स्पीड से जाता हूँ घर पे। तो मैंने बोला चलो ठीक है, आपने ये साठ किलोमीटर पर आवर बताया। अब अगर मैंने पूछा, मैंने कहा नहीं बेटा मेरे को ये स्पीड नहीं, मेरे को आप अपने स्पीडोमीटर में देख के बताओ क्या स्पीड चल रही है, तो आपने देखा, बोले सर अभी तो अट्ठानवे चल रही है। तो ये अट्ठानवे क्या है आपकी ताक्षणिक स्पीड है। तो सर औसत साठ कैसे आ गई, क्योंकि ये सिर्फ अभी वाला समय रोड खाली मिली, आपने स्पीड सौ भगा दी, लेकिन कई बार रश एरिया होता है तो आप इसकी आपकी स्पीड तीस चालीस ये चलती है। तो एवरेज जो है इन दोनों के बीच का आता है, इसलिए आपने मुझे साठ बताया एवरेज। तो एवरेज बताया था वो साठ था, बट वो आपका रियल टाइम स्पीड नहीं थी। रियल टाइम स्पीड क्या थी आपकी अट्ठानवे। तो वो जो रियल टाइम स्पीड होती है, जब जैसे मैंने आपको बोला आपने स्पीडोमीटर में देखा और मुझे बता दिया, वो आपकी तात्क्षणिक स्पीड है। क्या है, तात्क्षणिक स्पीड है, ध्यान रखिएगा। क्लियर है। अब अगर मैं बात करें तात्क्षणिक स्पीड के बारे में, तो ये आपको फर्क पड़ा पता चल गया कि औसत क्या हो गया और तात्क्षणिक क्या हो गया। क्या होता है तात्क्षणिक स्पीड बेटा हमारी, ये तो आपका औसत हो गया, ये आपका औसत हो गया है, और यहां से ये आपका क्या हो जाएगा, तात्क्षणिक हो जाएगा। अब अगर हम बात करें तो यहां पे क्या होगा, रिएक्टेंट जो भी हमारा क्रियाकारक होगा वो घट रहा होगा, इसलिए यहाँ पे साइन क्या है, माइनस का साइन है, क्योंकि वो घट रहा है और किस समय पे है। तो ये जो है ये आर कहां दे रखा है आपने को, वाई अक्ष पे दे रखा है, और टी कहां दे रखा है, एक्स अक्ष पे। और मैंने आपको हमेशा बोला है टेन थीटा हमारा क्या होता है, स्लोप होता है, और स्लोप हमेशा क्या होता है बेटा, D Y by D X, यानी कि वाई अक्ष में जितना परिवर्तन होता है और एक्स अक्ष में जितना परिवर्तन होता है उनका अनुपात ही हमेशा क्या मिलता है हमको, स्लोप यानी ढाल मिलती है। क्या मिलती है, स्लोप बोले तो ढाल।
तो यानी कि अगर मैं ये बोलूं कि हमारे पास में कोई ग्राफ है जो सांद्रता और समय का ग्राफ है, सांद्रता और समय का ग्राफ है, अगर हमको इसकी ढाल निकालनी है, हमको इसकी ढाल निकालनी है तो कैसे निकालेंगे हम, dy by D x, यानी कि एक्स अक्ष पे हमारे पास में जो है और वाई अक्ष पे जो है उनको हमको क्या करना है, अनुपात निकालना है। तो वाई अक्ष पे क्रियाकारक दिख रहा है, एक्स अक्ष पे हमको समय दिख रहा है, इनका अनुपात निकाला, क्या निकल गई, ढाल निकल गई। क्लियर है। अब देखो यही हमको यहाँ ध्यान रखना है, इंस्टेंटेनियस यानी कि ताक्षणिक वेग। तो ताक्षणिक वेग हमारे पास में निकल के क्या आएगा, ताक्षणिक वेग जो है वो निकल के आ रहा है हमारे पास में t is equal to zero, बहुत कम समय के लिए, क्योंकि आपने हाथों हाथ देखा और मुझे बता दिया कि 98 स्पीड है सर, तो वो बहुत कम समय के लिए था, तो इसलिए बेटा हम लोग वहां बात करते हैं किसके, ताक्षणिक के बारे में। तो क्या हो गया वहां पे, जितना भी सांद्रता में परिवर्तन था और जिस समय में था, तो यानी D C by D T, D R by D T या D P by D T. अब देखो डी आर है, ये क्या है, क्रियाकारक है बेटा, क्या है ये, क्रियाकारक है, तो क्रियाकारक तो घटेगा ना, तो इसके साथ देखो माइनस आएगा, लेकिन ये क्या है, ये उत्पाद है बेटा, तो ये तो बढ़ेगा, तो इसके साथ देखो प्लस आ रहा है, मतलब कुछ नहीं, इसका मतलब प्लस है, तो क्रियाकारक के साथ हमेशा माइनस। तो ये क्या है, ये रेट ऑफ रिएक्शन है, अभिक्रिया की दर है। तो अभिक्रिया की दर में देखो बराबर रखते हैं भाई, जिस दर से क्रियाकारक घटेगा उसी दर से तो उत्पाद बढ़ेगा भाई, जिस क्रियाकारक, जिस स्पीड से हम क्रियाकारक को खाएंगे उसी स्पीड से तो उत्पाद बनेगा ना बेटा जी। बस वही चीज यहाँ समझाई जा रही है कि स्पीड सेम होगी बट डायरेक्शन बता रहे हैं यहाँ पे कि ये माइनस आ रहा है इसका मतलब घटेगा और ये प्लस आ रहा है इसका मतलब ये बढ़ेगा। I think आपके क्लियर है ये बातें। तो स्पीड हमने क्लियर कर ली है। अब आगे बात करें कि रेट लॉ क्या होता है। देखो रेट लॉ अलग चीज है और रेट ऑफ रिएक्शन अलग चीज है। रेट लॉ क्या होता है, dependency of rate of concentration and reaction, यानी आपको एक तो दर नियम देखना है, क्या देखना है, इसको क्या बोलते हैं, दर नियम, और ये दर नियम किस बात पर निर्भर करता है वो भी देखना है। तो दर नियम क्या होता है जनरली हमारे पास में, तो जो रेट है, अभिक्रिया की जो दर है, अभिक्रिया की जो दर है वो क्या होती है हमारे पास में, सांद्रता के समानुपाती होती है, जो भी सांद्रता होती है उसके समानुपाती होती है, और ऊपर कुछ घात एन लगती है, ठीक है। अब अगर मैं समानुपाती का चिन्ह हटाऊंगा तो कोई नियतांक लगाऊंगा, तो मेरे पास में नियतांक के आ गया, ठीक है। अब क्या लिखा गया यहाँ पे, डिफरेंशियल रेट इक्वेशन और रेट एक्सप्रेशन। ये क्या होता है बेटा, ये जब हम इसको क्या करते हैं, अवकलित करते हैं, तो हमारे पास में ये एक रेट लॉ निकल के आता है। क्या निकल के आता है, रेट लॉ, इसको बोलते हैं रेट लॉ। ये हमारे पास में रेट लॉ है, ये क्या है हमारे पास में, रेट लॉ है। क्लियर है यहाँ तक बात। ये हमारे पास में रेट लॉ हो गया। अब अगर मैं बात करूं ये रेट लॉ, रेट लॉ है, तो ये एन क्या बताएगा, ये एन बताता है हमको order of reaction, order of reaction यानी अभिक्रिया की कोटि। इसके इर्द गिर्द ये हमारा चैप्टर घूमता है। अभी कोटि किसकी, अभिक्रिया की।
तो अभिक्रिया की कोटि। अब वे के क्या हमारे पास में, रेट कांस्टेंट, ये क्या है, दर नियतांक है, ये क्या है, दर नियतांक है, this is दर नियतांक। स्पेसिफिक रिएक्शन रेट भी बोलते हैं इसको, क्या बोलते हैं, विशिष्ट दर बोलते हैं, क्या बोलते हैं इसको, विशिष्ट दर भी बोला जाता है। Rate of reaction when concentration is unity, यानी कि ये वो दर नियतांक है, ये वो दर है जहां पे हमारी सांद्रता कितनी हो जाती है, एक हो जाती है, सांद्रता कितनी हो जाती है, एक हो जाती है। ये आपसे एग्जाम में पूछा जाता है जनरली, ध्यान रखिएगा, क्योंकि मैंने आपको बोला RUHS का पैटर्न है, ये इसी हिसाब से आपको पढ़ाया जा रहा है बेटा, जिस हिसाब से एग्जाम में पूछे जाते हैं। RUHS का हमेशा का पैटर्न रहा है कि वो एक यूनिट आपसे जरूर पूछता है। तो यानी के की यूनिट क्या होगी हमारे पास में, कंसंट्रेशन वन माइनस ऑर्डर और टी माइनस वन। ये आपसे इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है के का यूनिट क्या होता है। तो के का यूनिट हमारे पास में यूनिट यानी इकाई क्या होती है के की, के की इकाई जो है वो अपने पास में क्या हो जाएगी, सांद्रता जो भी आपके पास में होगी, सांद्रता वन माइनस अभिक्रिया की जो भी कोटि होगी वन माइनस एन कर दीजिए और टाइम माइनस वन कर दीजिए। ये आपसे पूछा जाता है जनरली, ध्यान रखिएगा, one minus N N minus one, clear है। अब आगे चलें, ऑर्डर ऑफ रिएक्शन यानी अभिक्रिया की कोटि क्या है, अभिक्रिया की कोटि क्या है। तो अभिक्रिया की कोटि क्या होती है, अभिक्रिया की कोटि आपको रिएक्शन दी गई है A plus B is equal to बन रहा है प्रोडक्ट हमारा। अब ये कुछ गुणांक दिए गए हैं जो इसके क्या है, इसके गुणांक है, इसको हम क्या बोलते हैं, हम कोफिशिएंट बोलते हैं। क्या बोलते हैं, कोफिशिएंट। रस समीकरण में इतने गुणांक हो गए M one and M two. लेकिन जब हमने रेट लिखी, अभिक्रिया की दर लिखी, तो क्या लिखा हमने कि ए और की पावर पी है और बी की पावर क्यू है। यहाँ पी और पी एंड क्यू क्या है, अच्छा सिर्फ ओनली पी के बारे में लिखा गया है, बट अच्छा लिखा है, चलो दोनों के बारे में लिखा है, दोनों के बारे में सेम ही चीज होगी बेटा। यहाँ पी और क्यू के जो वैल्यूज हैं, पी और क्यू के जो वैल्यूज हैं वो एम वन और एम टू हो भी सकते हैं और नहीं भी हो सकते हैं। It means ये कहना चाह रहा है कि ये पी की जगह एम वन भी हो सकता है और क्यू की जगह एम टू भी हो सकता है। जरूरी नहीं है कि हमेशा ही हो, जरूरी नहीं है कि हमेशा ही हो। ये एग्जाम में कई बार कंफ्यूजिंग होता है, ये आपसे पूछा जाता है, ध्यान रखिएगा। तो जरूरी नहीं है कि ये हमेशा ये चीज हो, क्लियर। अब बात करें P is the order of reaction. अब ये पी जो लिखा है ये क्या बताएगा, ये बताएगा अभिक्रिया की कोटि। पी क्या बताएगा हमको, अभिक्रिया की कोटि। तो पी हमारा क्या बता रहा है, अभिक्रिया की कोटि। किसके सापेक्ष बता रहा है, वो ए के सापेक्ष, यानी ए के रिलेटिव वो क्या बता रहा है, ऑर्डर ऑफ रिएक्शन बता रहा है। With the respect of reactant A and Q is order of reaction. With respect of reactant B, B के लिए बात करें तो कौन है ऑर्डर ऑफ रिएक्शन, क्यू। अब अगर पूरा टोटल होल पूछे बेटा तो P plus Q को जोड़ दिया तो over of order of reaction बता देगा। यानी कि ये हमारे पास में जो इक्वेशन है आर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है A और ये P और सांद्रता B इसका है Q। तो बेटा जी जो हमारे पास में Q है वो अभिक्रिया की कोटि है किसका, ऑर्डर ऑफ रिएक्शन है किसका, ओनली B का, order of reaction only for B है। P जो है वो किसका है, order of reaction only A का। लेकिन अगर मैंने P plus Q कर दिया तो ये होल रिएक्शन का हो गया, किसका हो गया, ये होल पूरी अभिक्रिया की कोटि हो गई बेटा, पूरी अभिक्रिया की कोटि हो गई। ये आपसे जनरली पूछ, अगर आपसे कोई अभिक्रिया की कोटि पूछे, कोटि क्या होती है, अभिक्रिया किस हिसाब से बदल रही है, मतलब ए को बदलने पे अभिक्रिया किस हिसाब से बदल रही है वो कौन बताएगा, P बताएगा। B को बदलने पे अभिक्रिया की दर किस हिसाब से बदल रही है वो कौन बताएगा, Q, Q बताएगा। और इन दोनों को बदलने पे अभिक्रिया किस हिसाब से बदल रही है तो वो P plus Q बताएगा। ये अभिक्रिया की कोटि दर्शाना चाहती है। अब आगे बात करें integrated rate law. Integrated rate law का मतलब क्या हो गया, जब हम उसको क्या कर रहे हैं, अवकलित कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं, अवकलित कर रहे हैं। तो अवकलित करने पर अगर हम बात करें तो सबसे पहले बात कर लेते हैं जीरो ऑर्डर रिएक्शन पे, यानी शून्य कोटि की अभिक्रियाओं पे। किस पे, शून्य कोटि की अभिक्रियाओं पे। क्या कहती है शून्य कोटि की अभिक्रिया? तो शून्य कोटि की अभिक्रियाओं में अगर हम बात करें तो रेट हमारे पास में क्या आती है, जैसा हमने रेट देखा था कि के नियतांक सांद्रता के समानुपाती है, और ये शून्य कोटि की और ऊपर जो आता है वो क्या होता है, अभिक्रिया की कोटि, ऑर्डर ऑफ रिएक्शन होती है। तो ये जीरो लगा दिया, तो ये क्या हो गया, कांस्टेंट। किसी की भी पावर जीरो होती है इसका मतलब वो क्या है, कांस्टेंट है, नियत है। भाई किसी की भी पावर जीरो इसका मतलब वो क्या होता है, नियत हो जाता है बेटा। शून्य कोटि की अभिक्रियाएं क्या नहीं होती, बदलती ही नहीं है, अभिक्रिया की दर पर निर्भर कर, अभिक्रिया की दर सांद्रता पर निर्भर करती ही नहीं है। जैसे मान लो कोई अभिक्रिया है और मैं कितना भी कोई चीज मिलाए जा रहा हूं, लेकिन उसकी रेट जो है, उसकी जो अभिक्रिया की दर है उत्पाद में बदलने की, वो बदल ही नहीं रही है। तो इसका मतलब उस क्रियाकारक के लिए अभिक्रिया की दर किस कोटि की है, शून्य कोटि की है। इस तरीके से आपको पहचानना है। जैसे अब रेट हमने कैसे लिखा, तो रेट हमको पता है सर क्या होता है, सांद्रता में परिवर्तन, पहले क्या था, टी टाइम पे क्या था और टोटल कितना टी टाइम लगा, तो ये तो हमने सर पढ़ा एकदम। फिर अब यहाँ पे जब इसको हम इंटीग्रेट करते हैं बेटा, तो इसको नीचे लेके आ गए, तो यानी यहाँ पे क्या हो गया, C T is equal to क्या हो जाएगा, सी नॉट माइनस के टी। ये आपको ध्यान रखना है बिकॉज आपसे पूछा जाता है कि टी समय पे सांद्रता क्या होगी, टी समय पे सांद्रता क्या होगी, के का वैल्यू आपको दिया होगा। ये छोटे छोटे बेसिक बेसिक सवाल आपको एग्जाम में आते हैं बेटा, ध्यान रखिएगा। यहाँ फिर से के की यूनिट पूछी, तो के की यूनिट क्या होगी, हमने देखा है sir mole litre in minus one आ रहा है। क्यों आएगा, क्योंकि माइनस वन क्या था हमारे पास में, फॉर्मूला देखो, फॉर्मूला देखो वन माइनस एन आ रहा था हमारा फॉर्मूले में, ये देखो वन माइनस एन आ रहा था। अब एन का वैल्यू यहाँ पे क्या है, अभिक्रिया कोटि कितनी है हमारे पास में, जीरो वन टू, ये हो सकती है। तो अभी हमारे पास में अभिक्रिया कोटि क्या है, जीरो, तो जीरो अभिक्रिया कोटि है तो वन माइनस जीरो क्या हो जाएगा, वन, ये सेम निकल के आ रहा है यहाँ पे, तो ये वन हो गया, देखो क्लियर है। फिर litre inverse and second inverse हो गया। अब टाइम ऑफ कंप्लीशन, कितना टाइम लगता है उसको खत्म होने में, तो बस टी को उधर लेके जाओ, तो टी के उधर लेके जाओ तो यहाँ क्या आएगा बेटा, सांद्रता आएगी, तो ये सांद्रता हो गई और ये किया गया। तो खत्म होने में क्या टाइम लगता है, ये लगता है सी नॉट बाय के। तो ये क्या है बेटा, टाइम ऑफ कंप्लीशन, यानी अभिक्रिया की दर को पूर्ण होने में लगा समय कितना होता है, सी नॉट बाय के। क्लियर है। अब अर्ध आयु काल। तो अर्ध आयु काल में क्या होगा, जितनी अभिक्रिया को पूर्ण होने में समय लगा उससे आधा, यानी अभिक्रिया की दर ये थी भाई, अभिक्रिया की दर ये थी हमारे पास समय पूर्ण होने में जो समय लगा, ये क्या है, ये अभिक्रिया जब पूरी उत्पाद में बदल गई वो है। तो अगर आधा समय लगा है तो ये मतलब ये आधा बदला होगा, तो आधा बदला होगा तो सी not by two हो जाएगा। हाँ sir, C naught by two हो जाएगा। क्लियर है? बस इस आधे पे जो समय लगा वही हमारा क्या हो जाएगा, अर्ध आयु काल हो जाएगा। तो यानी हमारे पास में के उधर आ गया बेटा, तो टी हाफ क्या हो जाएगा हमारे पास में, सी not by के। देखो बस ये आधा हो जाएगा ना, तो मैंने आधा कर दिया, देखो तो ये आ गया हमारे पास में। तो ये क्या है, ये हमारे पास में अर्ध आयु काल है। ये हमारे पास में क्या है, अर्ध आयु काल है। किसका अर्ध आयु काल है, शून्य कोटि की अभिक्रिया का। किसका है अर्ध आयु काल, किसका है ये अर्ध आयु है शून्य कोटि की अभिक्रिया की। किसकी है, शून्य कोटि की अभिक्रिया का क्या है ये अर्ध आयु काल है। क्लियर। अब आप यहां देख सकते हो ये संबंध पे क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि शून्य कोटि की अर्ध आयु, शून्य कोटि की अर्ध आयु काल जो है वो किस पर निर्भर कर रही है, सांद्रता पे। सांद्रता के वो समानुपाती है, यानी सांद्रता के क्या है वो समानुपाती है। जितनी ज्यादा सांद्रता होगी प्रारंभ में उसका अर्धायु काल उतना ही बड़ा होगा। यानी कि हमारे पास में दो अभिक्रियाएं हैं शून्य कोटि की, एक अभिक्रिया की सांद्रता कम है, एक की ज्यादा है, तो किसका अर्धायु काल ज्यादा होगा, जिसकी सांद्रता ज्यादा होगी। बट ध्यान रखना क्या कि ये क्या होता है, कांस्टेंट होता है, यानी कि अगर जो रेट है यहाँ पे वो अर्धायु काल है और ये रेट है, अभिक्रिया की रेट नहीं बदलती है, because क्योंकि वो क्या होती है, शून्य कोटि की अभिक्रियाएं हैं, तो यानी कि वो क्या रहती है, हमेशा नियत रहती है, फिक्स रहती है, जितनी भी सांद्रता ले लो। बस अर्धायु काल पे फर्क जरूर पड़ेगा बेटा जी, बट उसकी अभिक्रिया की दर क्या रहेगी, हमेशा नियत रहेगी, फिक्स रहेगी। ये कुछ बातें आपको ध्यान में रखनी है, क्योंकि ये स्टेटमेंट के फॉर्म में क्वेश्चन जनरली आता है। मैंने क्या बोला, आपका क्वेश्चन न्यूमेरिकल फॉर्म में थोड़ा कम और थियोरेटिकल अप्रोच पे थोड़ा ज़्यादा रहता है। तो यहाँ पे इन लाइनों के, ये मैथमेटिकल लाइनों के जो मैथ्स की जो लाइनें लग रही है उसमें आपका हिंदी मतलब आपको पता होना चाहिए, इंग्लिश मतलब आपको पता होना चाहिए, लैंग्वेज मतलब आपको पता होना चाहिए कि कहना क्या चाह रहा है। इसलिए मेरी बातों को गौर से सुनिएगा। अब आते हैं हम फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन यानी कि प्रथम कोटि की अभिक्रिया पे। प्रथम कोटि की अभिक्रिया पे, अब ये प्रथम कोटि की अभिक्रिया हमारे पास में, प्रथम कोटि की अभिक्रिया में क्या हो गया कि हमारे पास में कोई एक क्रियाकारक है जो उत्पाद में बदलेगा। अब अगर ये क्रियाकारक उत्पाद में बदलेगा तो अब हमारे पास में सीधा फॉर्मूला निकल के आता है, ठीक है, जिससे आपके क्वेश्चन जनरली बनते हैं, वो है टी समय। अभिक्रिया कितने समय पूर्ण होगी, तो कितने समय में अभिक्रिया पूर्ण होती है बेटा जी, ध्यान रखिएगा टी is equal to क्या होता है two point three zero three upon K, K हमारे पास में आ गया log A minus A X. अब लॉग ए क्या हो गया हमारे पास में, प्रारंभिक सांद्रता, और ए माइनस एक्स क्या हो गया, अंतिम सांद्रता। या फिर मैं इसको ऐसा लिख सकता हूँ के is equal to के उधर चला गया बेटा, के पूछा जा सकता है, हो सकता है, तो के के उधर चला गया, टी नीचे आ गया, तो क्या हो जाएगा K is equal to two point three zero three by T log C naught by C T. क्योंकि ये हमने अभी आपको बताया कि हमारे पास में सी नॉट क्या है, प्रारंभिक सांद्रता। ये क्या है मेरे पास में, प्रारंभिक सांद्रता बेटा जी, क्या है, प्रारंभिक सांद्रता। और ये मेरे पास में क्या है, अंतिम सांद्रता या टी समय पर सांद्रता। तो मैं अंतिम लिख दे रहा हूं, अंतिम सांद्रता या टी समय पर सांद्रता ही है।
अंतिम सांद्रता या टी समय पर सांद्रता। अब अगर इसका लॉग ले लिया जाए मान लो, तो क्या फॉर्मूला बनेगा हमारे पास में, ये भी पूछा था जनरली। तो यहाँ देखो टी हाफ के बारे में बात हो गई, ये तो हमारे पास में टी फुल था, ये हमारे पास में के निकल के आ गया, बस कुछ नहीं किया हमने, के उधर और टी इधर भेज दिया और कुछ नहीं चेंज किया। अब अगर मैं बात करूँ टी हाफ के बारे में, तो सिंपल सीधी बात समझ में आ रही है बेटा कि टी हाफ के बारे में कि सर टी हाफ में सांद्रता आधी हो जाएगी, ओके, तो सी आधी हो जाएगी मतलब यहाँ पे क्या आएगा बेटा, ए बाई टू आएगा, ए बाई टू मतलब टू ऊपर चला जाएगा बेटा। तो अब यहाँ पे टी हाफ क्या हो जाएगा, एल एन टू बाई के होगा, क्या होगा, एल एन टू बाई के। अब एल एन टू का वैल्यू कितना होता है, पॉइंट सिक्स नाइन थ्री, क्योंकि हम क्या करते हैं लॉग टू को टू से मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो लॉग टू को टू से मल्टीप्लाई किया, कैसा है ऐसे लॉग टू, ये ए है, हाफ हो जाएगी तो यहाँ क्या आएगा बेटा ए बाई टू, तो ए से कट गया टू ऊपर रह जाएगा, तो ये वैल्यू और लॉग टू आपस में मल्टीप्लाई होकर क्या बन जाएंगे बेटा पॉइंट सिक्स नाइन थ्री। तो यानी ये फॉर्मूला आपको याद रखना है, इस पे क्वेश्चंस काफी ज्यादा आते हैं, ध्यान रखना, फेवरेट है इस पे क्वेश्चंस काफी, न्यूमेरिकल बनेगा तो इस पे बनेगा, क्लियर है। अब ये क्या बोला गया है, इंडिपेंडेंट ऑफ इनिशियल कंसंट्रेशन। क्या आपको टी समय, टी अर्धायु काल जो है वहां पे क्या आपको सांद्रता का पद दिख रहा है, कंसंट्रेशन का टर्म दिख रहा है आपको? नहीं दिख रहा। इसका मतलब प्रथम कोटि की अभिक्रिया जो है हमारी, यानी जो फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन है, प्रथम कोटि की जो अभिक्रिया है, तो प्रथम कोटि की अभिक्रिया जो है वो सांद्रता के क्या नहीं करती, निर्भर नहीं करती। तो प्रथम कोटि की अभिक्रिया सांद्रता पर निर्भर नहीं करती, इसके लिए हम क्या लिखते हैं, इसकी पावर जीरो डाल देते हैं। सांद्रता पर निर्भर नहीं करती, तो या फिर मैं ऐसे लिख दूं कि सांद्रता पर निर्भर करती नहीं है, तो यानी कि ये सांद्रता पर निर्भर नहीं। कौन? प्रथम कोटि की अभिक्रिया का टी हाफ अर्धायु काल। तो प्रथम कोटि की अभिक्रिया का अर्धायु काल क्या नहीं करता, सांद्रता पर निर्भर नहीं करता। मतलब कैसी भी प्रथम कोटि की अभिक्रियाएं हो उन सब का अर्धायु काल क्या होगा, फिक्स होगा। क्लियर है यहाँ पे बातें। अब इसको थोड़ा सा और मॉडिफाई कर सकते हैं। जब आपसे यहाँ पे टी एवरेज पूछ लिया जाए, औसत पूछ लिया जाए, तो औसत का फॉर्मूला क्या होता है बेटा जी, ध्यान रखिएगा वन बाई के, वन बाई के होता है। औसत का फॉर्मूला क्या होता है, वन बाई के, या फिर इसको लिख सकते हैं one point four four and T half. ये वैल्यू ध्यान रखना है one point four four T half. अब ये फॉर्मूला आपसे डायरेक्टली पूछा जाएगा, इसमें न्यूमेरिकल नहीं पूछेगा आपसे, बट अगर पूछा गया तो ये फॉर्मूला डायरेक्टली ही पूछा जाएगा कि टी एवरेज क्या होता है, किसका, प्रथम कोटि की अभिक्रिया होगा। देखो आप फॉर्मूले सारे याद करके जाना, बट ध्यान रखना कि किस फॉर्मूला किस ऑर्डर ऑफ रिएक्शन का है, किस अभिक्रिया की कोटि का है, वो कंफ्यूज मत होना, क्योंकि सारे फॉर्मूले हर जगह चीजें आएगी। शून्य कोटि में भी हमने टी हाफ पढ़ा, प्रथम में भी हाफ पढ़ा, तो ये चीजें आपसे पूछी जाएगी, ध्यान रखिएगा थोड़ा सा। अब अगर मैं ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन यानी कि ग्राफिक निरूपण में बात करूं, तो ग्राफिक निरूपण में हमने क्या देखा, अब हमारे पास में जो फॉर्मूले थे हमने उसको क्या किया, ग्राफ में डाल दिया।
तो हमारे पास में टी क्या आया, निकल के आया था minus two point three zero three upon K log C T plus two point three zero three K log C. यानी अब हमने प्रारंभिक सांद्रता और टी समय पे जो सांद्रता थी उनको अलग अलग कर दिया। क्या कर दिया? अलग अलग कर दिया लॉग लेके। तो बेटा अब आप देखो, जब हम यहाँ पे बात करते हैं लॉग सी और टी के बीच में जो ग्राफ बनाते हैं वो हमारा स्ट्रेट लाइन बनता है। तो यहाँ पे आपसे क्वेश्चन क्या पूछा जाएगा कि ढाल क्या होती है हमारी, तो क्या होती है ढाल प्रथम कोटि की अभिक्रियाओं के लिए जब लॉग का टर्म लिया तो 2.30 बाई के, क्योंकि ये हमारे पास में क्या हो गई बेटा, ये हमारे पास में ढाल हो गई, क्लियर है। और ये हमारे पास में क्या है, सांद्रता आ रही है यहाँ पे M X C plus C, ये क्लियर है। अब देखो यहाँ पे अगर बात करें तो यहाँ पे ये ढाल रही, तो ये हमारे पास में किसका आ गया, ये देखो ग्राफ नीचे आ रहा है तो ये किसका हो गया, क्रियाकारक का, और वो किसका हो गया, उत्पाद का। लेकिन ढाल देखो दोनों के केस में क्या आ रही है, सेम आ रही है। वो क्रियाकारक का निकल के आया, वो उत्पाद का निकल के आया, और ये क्रियाकारक का निकल के आया, दोनों का थीटा का वैल्यू सेम होकर ध्यान रखिएगा। तो ये किसका हो गया, ये वाला ग्राफ सिर्फ हमारा निकल के आ रहा है किसका, क्रियाकारक का, और ये उत्पाद का, और ये निकल के आ रहा है क्रियाकारक का, क्योंकि ये कंटिन्यूअसली क्या हो रहा है, घट रहा है, डिक्रीज हो रहा है। तो स्लोप ध्यान रखिएगा, स्लोप आपसे पूछेगा ढाल क्या होती है प्रथम कोटि अभिक्रियाओं के, लॉग वाले लघु गुणक वाले फॉर्मूले में ढाल क्या होती है वो आपको ध्यान रखनी है। फिर आते हैं हम द्वितीय कोटि की अभिक्रियाओं पे। तो द्वितीय कोटि की जो अभिक्रिया है उसमें हम बात करें तो देखो कौन कौन सी, ए ए प्रोडक्ट बन रहा है हमारा, ठीक है, और यहाँ पे ए बी प्रोडक्ट बन रहा है। तो अब यहाँ पे प्रोडक्ट बना, दो टाइप की हमारे पास में अभिक्रिया हो रही है। तो आप इसमें सीधा सीधा जाना, क्योंकि द्वितीय कोटि की अभिक्रिया जनरली आपके सिलेबस में बस थोड़ा सा हिंट दे रखा है, तो मैं सीधा पॉइंट पॉइंट पे बात करूंगा कि द्वितीय कोटि की अभिक्रिया में आपको ध्यान क्या रखना है, क्या क्वेश्चन आपके आएंगे। तो पहली बात आप ध्यान रखोगे द्वितीय कोटि की अभिक्रियाओं के अंदर जो आपका केटी होता है उसका फॉर्मूला ध्यान रखोगे क्या, one by A minus one by A minus X, ये फॉर्मूला आप ध्यान रखोगे। दूसरा, अगर हमारे पास में दो अलग अलग क्रियाकारक आपस में अभिक्रिया करके क्या बना रहे हैं, उत्पाद बना रहे हैं, या सिमिलर क्रियाकारक थे बेटा जी, या फिर मैं इसको ऐसे भी बोल सकता हूँ टू ए, ठीक है, या सिमिलर क्रियाकारक थे आपस में क्या मिलकर बनाए उन्होंने, प्रोडक्ट उत्पाद बनाया। अगर यहाँ अलग अलग क्रियाकारक हैं तो हमारे पास में के का फॉर्मूला क्या निकल के आएगा, K is equal to two point three zero three T A minus B log B A minus X और ए बी माइनस एक्स। इस तरीके से ये फॉर्मूला आपको थोड़ा ध्यान रखना है, बस फॉर्मूला ही ध्यान रखना है, न्यूमेरिकल नहीं पूछेगा इसे, डोंट वरी, आप टेंशन मत लो, जब नीट में भी नहीं पूछा तो आपसे नहीं पूछेगा, बस यहाँ थोड़ा सा ध्यान रखना, आपसे ना तो रिलेशन पूछेगा, बस ये फॉर्मूले अगर पूछ ले तो आप कर क्या होगे, जनरली पूछेगा तो अगर तो ये सीधा फॉर्मूला पूछेगा, बस चांसेस थोड़े कम है, बट फिर भी आपके सिलेबस में थोड़ा सा है ये सेकंड द्वितीय ऑर्डर अभिक्रिया, यानी कि हमारे पास में द्वितीय रेट ऑफ रिएक्शन के लेके थोड़ी सी बात की जाती है, तो अपन देख के जाते हैं थोड़ा। अब बात करते हैं method of determination of order of reaction, यानी किस तरीके से हम अभिक्रिया की कोटि निकाल सकते हैं। तो कोटि का निर्धारण कैसे करते हैं।
अभिक्रिया की कोटि का निर्धारण किस हिसाब से किया जाता है उसके बारे में पढ़ते हैं। पहला क्या हो गया हमारे पास में इनिशियल रेट मेथड, यानी कि हमारे पास में प्रारंभिक दर मेथड हो गया, यानी प्रारंभिक दर विधि हो गई। अब यहाँ पे जैसे अपने पास में ये रेट लॉ दे रखा था कि अभिक्रिया की दर जो है वो ए में ए के हिसाब से, बी में स्मॉल बी के हिसाब से और सी में स्मॉल सी के हिसाब से बदलती है। तो अब यहाँ पे बी और सी को क्या कर दिया, नियत कर दिया। ध्यान रखिएगा जब आपको रेट ऑफ रिएक्शन निकालनी हो तो किसी किन्हीं दो को क्या कर दो, नियत कर दो। तो यहाँ बी और सी को मैंने नियत कर दिया, ठीक है। तो अब अभिक्रिया की दर ये जो है वो किस पे बदल रही है, सिर्फ इस पे बदल रही है। इसको मैंने मान लिया, नियत कर दिया। ये निकालने के तरीके हैं बेटा। तो अब हमने क्या किया, इसको मान लिया कि ये दोनों नियत हैं तो इस पे बदलेगी, यानी अब ये आर का वैल्यू इस ए के हिसाब से बदलेगा। तो जब ये ए के हिसाब से बदलेगा, अब अगर ये ए के हिसाब से नहीं बदल रहा है, इसका मतलब ये जो स्मॉल ए है इसका वैल्यू क्या होगा, जीरो। क्यों? हमने देखा था शून्य कोटि की अभिक्रियाओं में कि अभिक्रिया की दर क्या होती है, कोटि पर निर्भर नहीं करती, सांद्रता पर निर्भर नहीं करती। तो यानी वहां पे कोटि क्या आ जाएगी, शून्य कोटि अभिक्रिया आ जाएगी। इस हिसाब से हमको इन स्मॉल ए, स्मॉल बी और स्मॉल सी का वैल्यू पता चल जाएगा। क्लियर है? तो अब हमने क्या देखा, two different initial concentration of A, तो हम क्या करें, तो अब आपको दो अलग अलग कंसंट्रेशन दे रखी है, ठीक है, कि ए नॉट दे रखा है और यहाँ पे ए नॉट टू दे रखा है, तो अलग अलग सांद्रताएं दे रखी है। तो आप क्या करोगे, कुछ नहीं, दो अलग अलग रेट दे रखी है तो इसको कंपेयर कर लो बेटा, क्योंकि ये दोनों तो नियत हो गए ना, तो अब हम सब इसको कंपेयर करेंगे। तो आर वन आर टू क्या हो जाएगा मेरे पास में, ए वन और ए टू, और पावर क्या है इसकी, ए है, तो ए के हिसाब से कर लिया हमने। इस तरीके से आपको ध्यान रखना है रेट लॉ के अंदर, यानी अभिक्रिया के दर नियम के अंदर। यूजिंग इंटीग्रेटेड रेट लॉ, अब यहाँ पे क्या पूछा गया, इंटीग्रेटेड रेट लॉ मतलब क्या हो गया, अवकलित रेट नियम। तो अवकलित दर नियम हो गया, क्या हो गया ये मेरा अवकलित दर नियम हो गया, अवकलित दर नियम हो गया। ये अवकलित दर नियम क्या बताता है, it is the method to trial और एरर, यानी इससे क्या करते हैं हम, हम इंटीग्रेटेड मेथड निकाल रहे हैं। ये जनरली कहाँ काम में आता है, आपके फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शंस में काम में आता है जनरली, तो कहाँ आता है, प्रथम कोटि की अभिक्रिया में। बट आपके एग्जाम में नहीं पूछा गया है, अभी तक नहीं पूछा गया, इसलिए मैंने जिसको ज़्यादा डिटेल में बताया नहीं, क्योंकि एग्जाम में नहीं आया है आपके। क्लियर है? आपके एग्जाम में क्या पूछा गया, जनरली आपसे ग्राफ पूछे गए, जनरली आपसे लैंग्वेज फॉर्म में क्वेश्चन पूछे गए, जो मैंने आपको बताया कि अभिक्रिया की दर कहाँ निर्भर करती है, नहीं करती है, किस पे निर्भर करती है, तो ये सब चीज़ें आपसे पूछी गई है। अब हाफ लाइफ ये आपसे पूछा गया है, अर्ध आयु काल, क्या बोलते हैं इसको, अर्ध आयु काल। अगर कोई किसी एन ऑर्डर के बारे में बात कर लें, ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए, किसी एन ऑर्डर के लिए बात कर लें कि कोई मान लो द्वितीय कोटि, तृतीय कोटि, प्रथम कोटि, चौथे कोटि, जो भी कोटि की अभिक्रिया होगी, तो उसके लिए अर्ध आयु काल का एक जनरल फॉर्मूला होता है बेटा क्या, कि उसकी प्रारंभिक जो सांद्रता होती है उसमें क्या कर दो, एन माइनस वन कर दो अपॉन में, यानी कि उसके हर में होना चाहिए, यानी T half is equal to one by R naught N minus one. इससे क्या निकल जाएगा, अर्धायु काल निकल जाएगा। जैसे शून्य कोटि की अभिक्रिया थी तो शून्य कोटि की अभिक्रिया में हमने क्या रखा बेटा, एन का वैल्यू शून्य रख दूंगा, तो एन का वैल्यू शून्य रखा बेटा तो क्या आएगा, टी हाफ मेरा।
आर तो आएगा are not. अब यहाँ मैंने शून्य रख दिया, जीरो माइनस वन कितना होता है बेटा, माइनस वन, तो ये माइनस वन हो गया। ठीक है, किसके लिए हो गया, अभी माइनस वन ऊपर जाएगा तो प्लस का हो जाएगा, तो यानी कि ये ऐसे। तो ये किसके लिए आया बेटा, शून्य कोटि की अभिक्रियाओं के लिए। देखो शून्य कोटि की अभिक्रिया के लिए हमारा आया था ऐसा, ये रहा, देखो आया कि नहीं आया। बस वहां पे हमने ए या आर रखा है, यहाँ पे सी रखा है, तो सीधे समानुपाती है या नहीं है, बस उस तरीके से आ गया हमारा। ये देखो, अच्छा सर प्रथम कोटि के लिए प्रथम मान रख देते हैं, चलो तो टी हाफ सीधे समानुपाती, अच्छा यहाँ रखते हैं अब, तो यहाँ वन रखा बेटा, वन रखा तो क्या हो गया, वन माइनस वन जीरो, तो यानी कि किसी की पावर जीरो होती है तो क्या होती है वैल्यू कांस्टेंट, तो यानी कि हम ऐसे बोल दूं कि सर are not ये जीरो हो जाएगा, और जीरो का वैल्यू कितना होता है, किसी की भी घात अगर बेटा जीरो हो जाए, किसी की भी घात अगर जीरो हो जाती है, किसी की भी पावर जीरो हो जाती है तो वैल्यू वन हो जाती है हमेशा। तो वैल्यू वन होती है, मैं इसको ऐसे लिख दूं सर वन बाय वन, तो क्या सर ये कांस्टेंट हो गया? हाँ। तो क्या ये अभिक्रिया की सांद्रता पर निर्भर कर रहा है? क्या ये रेट ऑफ रिएक्शन जो है वो उसके कंसंट्रेशन पर डिपेंड कर रहा है? क्या T half life, T half life अभिक्रिया रेट ऑफ अभिक्रिया की कंसंट्रेशन पर डिपेंड कर रहा है क्या? नहीं कर रहा। यानी कि जब इस पे कंसंट्रेशन पर डिपेंड नहीं कर रहा, रिएक्शन के कंसंट्रेशन पर डिपेंड नहीं कर रहा, सांद्रता पर निर्भर नहीं कर रहा, तो क्या ये हमने पढ़ा था यहाँ देखो टी हाफ प्रथम कोटि की अभिक्रियाओं में, अभी हमने वही बात पढ़ी कि वो इनिशियल सांद्रता पर इंडिपेंडेंट रहता है, अनिर्भर रहता है, निर्भर करता ही नहीं है। आ गया हमारे, क्लियर है। द्वितीय कोटि का अभिक्रिया कर, करके देख लो। अब देखो यहाँ पे द्वितीय कोटि का अभिक्रिया करके देखा हमने, तो यहाँ पे सर एक काम करो टू कर दो, तो टू करेंगे तो बेटा क्या आएगा, T one by two R naught two minus one one आएगा सर। तो यानी कि द्वितीय कोटि अभिक्रिया के लिए सर ये आ गया। तो यानी कि सर द्वितीय कोटि की अभिक्रिया का अर्धायु काल जो है वो क्रियाकारक की सांद्रता क्या होगा, व्युत्क्रमानुपाती होगा, घटेगी तो वो बढ़ेगा, बढ़ेगी तो वो घटेगा, बिल्कुल होगा, एकदम सही बात है। तो इस टाइप के जो मैंने आपको भाषा बोली ना, ये लैंग्वेज फॉर्म में क्वेश्चंस आपके आ सकते हैं न्यूमेरिकल, ध्यान रखना है। तो ये न्यूमेरिकल सेगमेंट में थोड़ा अप्रोच अच्छी है इसकी, यानी कि ये बहुत सिंपल क्वेश्चन है, बस आपको लैंग्वेज फॉर्म में दिए गए होंगे कि द्वितीय कोटि अभिक्रियाओं के लिए जो अर्धायु काल है वो क्रियाकारक की सांद्रता के व्युत्क्रमानुपाती होता है, बिल्कुल होता है, बिल्कुल होता है, ठीक है। इस तरीके से आप निकाल सकते हो, ये इंपॉर्टेंट फॉर्मूला आपका बनता है। फिर ओस्वाल्ड आइसोलेशन मेथड बेटा, अब यहाँ पे क्या है, आपके पास में रेट दे रखी है कि ए की पावर ए, बी की पावर बी, सी की पावर सी। तो यहाँ पे हमने क्या देखा कि ये तो निर्भर ही नहीं कर रहे थे, क्योंकि हमने इसको क्या मान लिया था, नियत मान लिया था। तो जब हमने इसको नियत मान लिया था तो यानी अभिक्रिया किस पर निर्भर करेगी, ओनली ए की सांद्रता और उसकी कोटि पर निर्भर करेगी। तो बस इसके बराबर कर दिया हमने, इसको बोलते हैं ओस्वाल्ड आइसोलेशन मेथड। क्लियर है।
अब देखो method of monitor the progress of the reaction, यानी ऐसी कौन से मेथड है जिससे हम क्या कर सकते हैं, अभिक्रिया के वेग को निर्धारित करके उसको देख सकते हैं कि बदल रहा है घट रहा है। तो progress of gas reaction can be monitor and measured the the total fixed volume and temperature by the measuring total volume and total under pressure. तो हम कैसे पता कर सकते हैं कि कोई अभिक्रिया हो रही है कि नहीं हो रही है, किस दर से हो रही है। तो बेटा जी हम अभिक्रिया को कैसे देखेंगे, मान लो कोई अभिक्रिया हो रही है, जैसे खाना बनाते हैं हम कुकर में, सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, बस आप समझो। हम खाना बनाते हैं तो कुकर में क्या होता है, तो सीटी बजती है, तो हमको पता चलता है कि भाई हाँ मान लो चार सीटी, तीन सीटी, दो सीटी के हिसाब से हम खाना पकाते हैं। चावल उबालना हो, आलू आलू उबालना हो, कुछ और चीज़ें उबालनी हो, तो उसके हिसाब से हम सीटी तैयार होती है कि भाई हाँ एक सीटी में उबल जाएगा, चार सीटी में उबलेगा। तो वो जो है वो सीटी क्या है, वो प्रेशर है, वो क्या है, प्रेशर है। तो सर इसमें अभिक्रिया कहाँ हुई, वो तो उबल ही रहे हैं बेटा, अभिक्रिया हो रही है वहाँ पे, कौन सी, विसरण अभिक्रिया। पानी जो है वो भाप बन के कहाँ जा रहा है, उन सब पदार्थों में जा रहा है, जिससे वो क्या हो रहे हैं, उबल रहे हैं, ठीक है। तो इसका मतलब वहाँ पे अभिक्रिया हो रही है, कौन सी, विसरण की अभिक्रिया, डिफ्यूजन अभिक्रिया हो गई। तो कुल मिला के हमको जो वॉल्यूम दिया गया, जो तापमान दिया गया, जो दाब दिया गया, उससे हमको पता चलता है कि अभिक्रिया हो रही है या नहीं हो रही है। अगर आलू कच्चे हैं, इसका अभिक्रिया पूरी पूरी हुई नहीं है। हम कोशिश करते हैं, कभी चाकू डाल के देखते हैं, कभी चम्मच डाल के देखते हैं, कभी हाथ से दबा के देखते हैं कि अगर आलू है जो एकदम पुश हो रहा है अच्छे से, तो यानी क्या हो गया, वो स्क्विश हो गया अच्छे से, यानी वो पिचक गया अच्छे से, तो यानी वो क्या हो गया, अच्छे से उबल चुका है। क्लियर है? तो यानी कि यहाँ पे जो आपको ये चीज़ बस ध्यान रखनी है, लैंग्वेज फॉर्म है, इस फॉर्मूले का आपके लाइफ में कोई मतलब नहीं है, एग्जाम में क्वेश्चन नहीं पूछेगा आपसे, ठीक है, ध्यान रखिएगा। तो ये फॉर्मूला आपको ध्यान रखना है। अब इंपॉर्टेंट चीज़ वैसे तो ये भी नहीं है आपके लिए, आपको बस इतना ही ध्यान रखना है किसी भी अभिक्रिया को हम कैसे देख सकते हैं कि वो अभिक्रिया हो रही है या नहीं हो रही है। तो उसके दाब, आयतन और ताप में क्या पड़ेगा, फर्क पड़ेगा। क्या पड़ेगा, फर्क पड़ेगा। तो क्या हो रही है, हम अभिक्रिया को मॉनिटर कर सकते हैं कि वो अभिक्रिया चल रही है आगे। अब टाइट्रेशन मेथड, अब ये भी जनरली बेटा आपसे नहीं पूछेगा, बट मैं आपको बता देता हूँ बेसिकली कहना क्या चाह रहा है। टाइट्रेशन का मतलब क्या होता है कि जब हम अभिक्रिया करते हैं तो या तो वो कलर चेंज करती है या अपने वॉल्यूम में परिवर्तन करती है, यानी अपने आयतन में परिवर्तन करती है। जैसे बेटा मान लो आप में से बहुत सारे बच्चे खाना बनाते हैं, जैसे कढ़ी बनाते हैं या दाल बनाते हैं, तो जनरली हम क्या करते हैं बेटा, उसमें थोड़ा सा पानी डालते हैं ताकि वो वेपराइज फॉर्म में आ गए और वो दाल सॉफ्ट हो पाए, ठीक है। तो या फिर कढ़ी बनाते हैं तो उसमें भी हम छाछ डालते हैं या दही डालते हैं। तो अब क्या होता है बेटा, जितना शुरुआत में जितनी मात्रा होती है, शुरुआत में जितनी अमाउंट होता है, क्या उतनी कढ़ी बनती है? नहीं, उससे कम कढ़ी बनती है। क्यों? वो वेपराइज फॉर्म में पानी निकल गया चुका है, तो यानी वहाँ पे वॉल्यूम में फर्क पड़ रहा है कि नहीं पड़ रहा है? तो हम वॉल्यूम देख के हम पता लगा लेते हैं कि भाई हाँ अभिक्रिया हो गई कि नहीं हो गई। ऐसा होता ही नहीं होता जनरली जब हम करते करते रहते हैं प्रैक्टिस में। तो यहाँ पे चेंज इन वॉल्यूम से हम क्या पता लगा लेते हैं कि टाइट्रेशन मेथड के अंदर क्या अभिक्रिया हो रही है नहीं हो रही है, ठीक है। तो यानी कि यहाँ पे अभिक्रिया जो है वो वॉल्यूम के क्या है, रेट ऑफ रिएक्शन या सांद्रता जो है वॉल्यूम से पता लगा लेते हैं। क्लियर है? ये याद नहीं रखने आपको, बस मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि आपके जो क्या क्या दे रखा है। क्लियर? अब study of acid hydrolysis in a ester. अब एसिड हाइड्रोलाइसिस अगर आपसे कोई क्वेश्चन पूछ ले क्या कि अगर मैं बात करूं अम्ल का जलीय अपघटन क्या बना देगा बेटा, एस्टर बनाएगा। तो ये क्या है, ये हमारे एक टाइट्रेशन वॉल्यूम मेथड से हम इसको निकाल सकते हैं। क्या कि अम्लीय माध्यम में अम्लीय जलीय माध्यम में अम्ल का अगर अपघटन करके एस्टर बनाते हैं तो हम टाइट्रेशन मेथड से इसको क्या निकाल सकते हैं, अभिक्रिया की दर के बारे में पता लगाया जा सकता है। क्लियर है। फिर बात करें ऑप्टिकली देखकर अगर हम बात करें तो कैसे, तो हम क्या करते हैं जनरली कुछ रिएक्शंस होती है उनको क्या करते हैं बेटा, पोलरीमीटर से निकालते हैं। क्या निकालते हैं, पोलरीमीटर, यानी कि हमारे हमारे पास में उपकरण होता है बेटा, ठीक है, उससे हम निकालते हैं, ध्रुवीकरण उपकरण होता है, तो वहां से भी हम निकालते हैं। तो अभिक्रिया बदल गई है तो यानी क्रियाकारक उत्पाद में बदल गया है, तो कुछ मात्रा में क्रियाकारक भी और कुछ मात्रा में उत्पाद भी है। तो क्रियाकारक क्या करेगा, अलग दिशा में घुमाएगा प्रकाश को और उत्पाद अलग दिशा में घुमाएगा प्रकाश को। तो उस तरीके से हम भी पता लगा लेते हैं कि भाई हमारे पास में उत्पाद बन गया है या कितना बना है। क्लियर है। यहाँ से न्यूमेरिकल नहीं है पूछेंगे बेटा, बस आपसे जो मैं आपको जो बातें बोल रहा हूँ वो आपको सुननी है कि हम किन किन तरीकों से अभिक्रियाओं हो रही है, उत्पाद में बदल रही है, अभिक्रिया की दर का पता हम लगाया जा सकता है। अब देखो effect of temperature of rate of reaction, ये बहुत फेवरेट है, ये पूछा जाता है। और इसमें सीधा सीधा क्या पूछा जाएगा कि अभिक्रिया की दस को हर दस डिग्री बढ़ाने पे अभिक्रिया की दर में कितना फर्क पड़ेगा, तो ध्यान रखना बेटा दो से तीन गुना पड़ेगा। कितना पड़ेगा, दो से तीन तीन गुना पड़ेगा। अगर मोस्टली पूछा जाए तो आप एक ही ऑप्शन आपके इसमें तो टिक करके आना है टू। क्या बोला गया, मान लो कोई अभिक्रिया हो रही है, ठीक है, वो अभिक्रिया हो रही है चालीस डिग्री तापमान पे। अब उस अभिक्रिया को अगर मैंने क्या कर दिया, दस डिग्री बढ़ा दिया, यानी पचास डिग्री कर दिया, तो अभिक्रिया की दर में क्या फर्क पड़ेगा, वो दुगुनी हो जाएगी। अपने पहले जो भी अभिक्रिया की दर होगी उससे दुगुनी हो जाएगी। फिर अब जो कुछ मात्रा उसकी हो रखी है, अब मैंने पचास से साठ कर दिया, तो अब पचास वाली की क्या हो जाएगी, वो दुगुनी हो जाएगी। तो इस हिसाब से हर दस डिग्री तापमान बढ़ाने पर अभिक्रिया की दर क्या होती है, दुगुनी होती है। इस पर आपसे थ्योरेटिकल क्वेश्चन पूछेगा, जैसे कि मैंने अभी लाइन बताई आपको, इसी टाइप से आपसे क्वेश्चन पूछेंगे। क्लियर है। तो टेम्परेचर का क्या इफेक्ट पड़ता है बेटा, कि हर दस डिग्री तापमान बढ़ाने पे अभिक्रिया की दर दो से तीन गुना बढ़ती है। अगर एक ही ऑप्शन होता है तो आप दो गुना करके आओगे। क्लियर है। फिर देखो आरेनियस थ्योरी ऑफ रिएक्शन। अब आरेनियस भाई साहब ने क्या बोला, आरेनियस भाई साहब ने यह बोला कि कोई भी रिएक्शन होती है तो वहां पे सक्रियण ऊर्जा बहुत जरूरी होती है। सक्रियण ऊर्जा क्या होती है, सक्रियण ऊर्जा बेटा जी कोई क्रियाकारक और कोई उत्पाद है तो क्रियाकारक से उत्पाद में बदलने के लिए कुछ ऊर्जा जरूरी होती है, यानी कुछ अणुओं का सक्रिय होना जरूरी होता है क्रियाकारक से उत्पाद में बदलने के लिए। तो क्रियाकारक से उत्पाद में बदलने के लिए कुछ अणुओं का सक्रिय होना जरूरी है, वो सक्रियता ग्रहण करने के लिए कुछ ऊर्जा चाहिए होती है हर एक को। तो क्रिया, ये ऊर्जा है, ये ऊर्जा का स्तर हो गया मान लो मैक्सिमम। तो क्रियाकारक ऊपर बैठे तो यहाँ इसको ये ऊर्जा चाहिए, तो ये क्या हो गया हमारे पास में, सक्रिय हो गया। तो अब अगर मैं बात करूं तो ये क्या हो गया मेरे पास में, एक्टिवेशन एनर्जी। और अगर मैं यहां बात करूं तो अब ये ये एनर्जी लेवल हो गया इसका। तो ये क्या है, ये भी सक्रियण ऊर्जा है, लेकिन ये सक्रियण ऊर्जा क्रियाकारक की है और ये सक्रियण ऊर्जा उत्पाद की है। क्यों? ये ये बोलना चाह रहा है कि क्रियाकारक को सक्रिय होने के लिए, उत्पाद में बदलने के लिए इतनी तो ऊर्जा चाहिए ही चाहिए, और अगर इस उत्पाद को दोबारा क्रियाकारक में जाना है तो इतनी ऊर्जा तो चाहिए ही चाहिए। तो ये ऊर्जा सक्रियण ऊर्जा एक्टिवेशन एनर्जी किसकी है, आपके प्रोडक्ट की यानी उत्पाद की, और ये किसकी है, क्रियाकारक की। ध्यान रखिएगा बेटा जी, यहां पे क्रियाकारक की ऊर्जा ज्यादा, उत्पाद की ऊर्जा कम, तो ये कैसी अभिक्रिया हमारी? ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया, एक्सोथर्मिक रिएक्शन है। तो एक्सोथर्मिक रिएक्शन के लिए आपसे क्वेश्चन क्या पूछेगा, देखो आपके एग्जाम में यहां से क्वेश्चन कैसे बनेंगे, लाइन पे बनेंगे। जैसे ये क्या उत्पाद है बेटा, तो उत्पाद की हमारे पास में सक्रिय ऊर्जा क्या है, ज्यादा, तो उत्पाद की सक्रिय ऊर्जा ज्यादा है, क्रियाकारक की सक्रिय ऊर्जा कम है। तो इसका मतलब यहां से क्या समझ में आ रहा है कि अगर एक्सोथर्मिक रिएक्शन है तो यानी ऊष्माक्षेपी अभिक्रियाओं में क्रियाकारक की सक्रिय ऊर्जा कम होगी, उत्पाद की सक्रिय ऊर्जा ज्यादा होगी। बिल्कुल, क्या ये कथन सत्य है? बिल्कुल सत्य है। तो ये ऐसे स्टेटमेंट्स पूछे जाएंगे कि रिएक्टेंट की एक्टिवेशन एनर्जी लो होती है और प्रोडक्ट की एक्टिवेशन एनर्जी हाई होती है, ऐसे क्वेश्चन पूछेंगे किसके अंदर, एक्सोथर्मिक रिएक्शंस में। तो हाँ, ट्रू स्टेटमेंट है ये, क्लियर। अब अगर ये टोटल पूछ ले ये क्या है ग्राफ में, तो ये क्या होती है हमारे पास में, थ्रेशोल्ड एनर्जी। अब ये थ्रेशोल्ड एनर्जी पूछ लिया, चलो ये थ्रेशोल्ड एनर्जी क्या होगी हमारे पास में, एक्टिवेशन एनर्जी क्रियाकारक की, और कुछ रेस्ट एनर्जी होती है हमारे पास में, वो क्या होगी, थ्रेशोल्ड एनर्जी। अगर कोई पूछ ले कि क्रियाकारक की यानी रिएक्टेंट की जो हमारे पास में एनर्जी है और प्रोडक्ट की जो एनर्जी है उनका गैप जो है वो क्या कहलाएगा हमारा, वही कहलाएगा हमारा डेल्टा एच। क्या कहलाएगा, डेल्टा एच, यानी कि हमारे पास में क्या हो जाएगी, वो एंथैल्पी हो जाएगी। तो एंथैल्पी क्या होती है, रिएक्टेंट या प्रोडक्ट के बीच का जो गैप होता है, रिएक्टेंट यानी क्रियाकारक और उत्पाद के बीच की जो सक्रिय ऊर्जा का जो अंतर है वही हमारा क्या कहलाएगा, एंथैल्पी कहलाएगा। क्लियर है, ये बात ध्यान रखनी, ये सारी बातें लिखी गई है। आर क्या हो गया हमारे पास में, एंथैल्पी किसकी, क्रियाकारक की। पी क्या हो गया हमारे पास में, एंथैल्पी किसकी, उत्पाद की। डेल्टा एच क्या हो गया हमारे पास में, एंथैल्पी में जो चेंज होगा, और अगर धनात्मक चेंज है तो एक्सोथर्मिक, और ऋणात्मक है, सॉरी ऋणात्मक है तो एक्सोथर्मिक, और धनात्मक है तो एंडोथर्मिक यानी ऊष्मा शोषी हो गया। एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन है बेटा किसकी, बैकवर्ड रिएक्शन की। ई टू क्या है, ई टू तब, ई टू तब आएगी ना बेटा जब हम पीछे जाएंगे, और ई वन तब आएगी जब हम आगे जाएंगे। तो इसको ऐसे भी लिखा जा सकता है कि अगर ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है यानी एक्सोथर्मिक रिएक्शन है तो बैकवर्ड एक्टिवेशन एनर्जी यानी कि पश्च पश्च सक्रिय ऊर्जा जो है, सक्रिय ऊर्जा वो ज़्यादा होती है, जबकि अगर मैं अग्र में बात करूं तो अग्र सक्रिय ऊर्जा क्या होती है, अग्र अभिक्रिया सक्रिय ऊर्जा कम होती है। तो इस टाइप के क्वेश्चन बहुत जनरली पूछे जाते हैं आपसे। तो स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन जो है ना वो जनरली गलत करके आते हो आप लोग, इसलिए थोड़े से कॉन्सेप्ट्स को ध्यान रखना। तो मैंने आपको बताया कि ये जो गैप है ना कि रिएक्टेंट को, क्रियाकारक को उत्पाद की तरफ आने के लिए ऐसे थोड़ी आ सकता है, ऐसे ही आना पड़ेगा। तो ये ऊर्जा तो उसको चाहिए ही चाहिए, क्यों? क्योंकि उसके अणुओं को सक्रिय करना है, उसके अणुओं को सक्रिय करना है, तो ये सक्रिय ऊर्जा है। और उत्पाद के लिए ये वाले ऊर्जा हो गई हमारी, तो इसको सक्रिय करना पड़ेगा। तो इस तरीके से आप चीजों को समझ सकते हो। क्लियर है? अब आगे बात करें, अगर मान लो ईपी ज्यादा है, पी ज्यादा है और आर कम है, तो ये हमारे पास में क्या हो गई, एंडोथर्मिक। पी कम आर ज्यादा तो हमारे पास में एक्सोथर्मिक, यानी इसको हम बोलेंगे क्या बेटा, ऊष्मा शोषी, ऊष्मा शोषी। और ये क्या हो गया मेरे पास में, ऊष्मा क्षेपी।
क्लियर है। अब ये क्या है मेरे पास में, एंथैल्पी में परिवर्तन, यानी delta P minus delta R क्या आ जाएगा, एंथैल्पी में परिवर्तन, एंथैल्पी में परिवर्तन। अब यहाँ पे भी सेम चीज लिखिए बेटा, ए एफ और ए बी के बीच बारे में पूछिए, फॉरवर्ड रिएक्शन और बैकवर्ड रिएक्शन सेम अभिक्रिया है। थ्रेशोल्ड क्या होता है मेरे पास में, यहाँ पे देखो अब थ्रेशोल्ड एनर्जी क्या हो जाएगी मेरे पास में, ये भी जनरली पूछा जाता है, देखिए ध्यान रखिएगा। थ्रेशोल्ड का मतलब क्या होता है, दहलीय ऊर्जा। थ्रेशोल्ड का मतलब क्या होता है, दहलीय ऊर्जा, दहलीय ऊर्जा बोलते हैं बेटा इसको हिंदी में। क्या होती है, फॉरवर्ड प्लस आर की ऊर्जा is equal to क्या होती है, बैकवर्ड और फॉरवर्ड की ऊर्जा। तो इस तरीके से आपको चीजें ऐड करनी है। तो अग्र अभिक्रिया और ए की और पश्च अभिक्रिया और बी की उत्पाद की ऊर्जा, तो ये क्या कहलाएगी हमारी, थ्रेशोल्ड ऊर्जा कहलाएगी, यानी कि दहलीय ऊर्जा कहलाएगी। अब आरएनएस इक्वेशन ये आपसे पूछा था generally, Arrhenius equation exponential K is equal to A E minus activation energy R T. अब यहाँ पे बेटा अगर इसका हम लॉग ले लेते हैं तो लॉग क्या आएगा, D L N K by D T E A by R T square. ये हमारा क्या हो गया, लॉग हो गया। अब ध्यान रखिएगा यहाँ पे जो रेट है, ठीक है, वो क्या कर रही है हमारे रेट का फॉर्मूला हमने शुरू से पढ़ते हुए आए क्या, के कांस्टेंट बाय ऑर्डर होती है, एन होता है, शुरुआत में हमारे क्या लिखा हुआ था, एन लिखा हुआ था यहाँ पे। तो ये log K is equal to E A activation energy पर क्वेश्चन पूछा जाता है, तो ये आपसे ये पूछा जाएगा, आपसे ये पूछा जाएगा क्या कि log K is equal to E A minus E A upon two point three zero three R one by T plus log A. ये क्वेश्चन जनरली आते हैं, ध्यान रखिए इस न्यूमेरिकल सेगमेंट आएगा तो इस पे आएगा, न्यूमेरिकल सेगमेंट आएगा तो इस पे आएगा, बाकी सीधा आपसे ये फॉर्मूला पूछा जा सकता है, ध्यान रखिएगा। क्लियर है। अब अगर हम बात करें अलग अलग टेम्परेचर पे अलग अलग रिएक्शन के लिए बात कर लें, या एक रिएक्शन के लिए अलग अलग टेम्परेचर पे बात कर लें, तो बस आपको टी की वैल्यू चेंज करनी है यहाँ पे और कुछ नहीं, सिंपल चीजें देखो आ गए। तो log K two by K one, अब यहाँ K two by K one is equal to E A यानी एक्टिवेशन एनर्जी सक्रियण ऊर्जा two point three zero three T one by T one minus one by T two. अब बेटा यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान रखना कि सक्रियण ऊर्जा जो है वो K two by K one के क्या है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, के टू बाई के वन के बेटा जी ध्यान रखिएगा, के टू बाई के वन के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है कौन, सक्रियण ऊर्जा, ना कि के वन बाई के टू के। ये एग्जाम क्वेश्चन आता है, इसलिए मैंने आपको गलत करवाने के लिए बताया है कि K two by K one के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है कौन, यानी सीधे समानुपाती है कौन, सक्रियण ऊर्जा, जबकि यहाँ के वन बाई के टू के समानुपाती नहीं है, ध्यान रखिएगा। और के टू हमारा द्वितीय अभिक्रिया के लिए नियतांक है, जबकि के वन प्रथम अभिक्रिया के लिए नियतांक है। क्लियर है। अब ग्राफ पूछे यहाँ पे <clears throat> तो एल एन ए और एल एन के के बारे में बात करें तो ये हमारा पास में क्या हो गया, एल एन के हो गया। अब यहाँ पे ढाल क्या देता है, आरएनएस इक्वेशन में ढाल क्या हो गई हमारे पास, minus E A by R होती है, क्या होती है, minus E A by R होती है आरएनएस इक्वेशन के अंदर, किसमें, वन बाई टी के ग्राफ में। बस यही आपसे क्वेश्चन यहाँ से बनाया गया, ये वन बाई टी, ये हमारे पास में क्या हो गया, लॉग ए हो गया, और ये हमारे पास में ढाल हो गई, तो ये क्या हो गया, एम, ठीक है। तो ये वाई is equal to क्या हो गया, एम एक्स प्लस सी हो गया, तो ये एम एक्स प्लस सी हो जाएगा। बस यही बातें आपको ध्यान रखनी है। क्लियर है। उसके बाद में अच्छा चलिए, यहाँ हमारा चैप्टर जो हो गया कंप्लीटली फिनिश हो गया, यहाँ हमारा चैप्टर कंप्लीटली फिनिश हो गया। अब यहाँ से मैंने न्यूमेरिकल कहाँ कहाँ आते हैं वो फॉर्मूले भी आपको बता दिए हैं, और इसी के साथ साथ जो थ्योरी वाले हिस्से थे, अब कुछ लाइनें थी, मैथमेटिकल लाइनें थी, वहाँ से क्वेश्चन जनरली आते हैं और वो क्वेश्चन थोड़े ट्रिकी बन जाते हैं, थोड़े अच्छे क्वेश्चन बन जाते हैं। तो इसके लिए आप क्या करोगे, मैक्सिमम प्रैक्टिस करो, बिकॉज जब आप क्वेश्चन टेस्ट सीरीज आपने ज्वाइन कर रखी है, आप उस टेस्ट सीरीज में क्वेश्चन करना, तो इसके क्वेश्चन काफी अच्छे अच्छे दे रखे हैं जो लाइनों वाइज हैं बेटा। तो वहां पे आपको पता चलेगा कि, कि जो हमने पढ़ा है उसको अप्लाई कैसे करना है, क्योंकि पढ़ तो हम लेते हैं बट एग्जाम में क्या करें, हम कैसे क्वेश्चन करें, तो उसके लिए आपको बेटा एक बार टेस्ट देना पड़ेगा। जब आप टेस्ट दोगे तो आपको पता चलेगा अच्छा ये इस तरीके से होता है, ओके अब मैं समझ गया। तो इस तरीके से आपको चीज़ें करनी पड़ेगी बेटा जी, ठीक है। तो आई थिंक सारी चीज़ें सॉर्ट आउट है, सारी चीज़ें क्लियर है आप लोगों को। इसी तरीके से आपको पढ़ना भी है और इसी तरीके से आप अगर आप चीज़ें करते हो अदर सब्जेक्ट्स में भी, जैसे फिजिक्स में भी करते हो, केमिस्ट्री में भी करते हो, बायोलॉजी में भी करते हो, तो वो चीज़ें आसानी से होती चली जाएगी। बस शर्त ये है कि जैसे जैसे आपको पढ़ाया जा रहा है वैसे वैसे आपको टेस्ट देने हैं। अगर टेस्ट सीरीज ज्वाइन नहीं किया बेटा तो कोई इशू नहीं है, आप कहीं से भी अगर कर रहे हो तो आप स्पेशली इस चैप्टर के क्वेश्चंस करो और वो क्वेश्चन करना है जैसे मैं बता रहा हूँ, क्योंकि मैंने आपने देखा कि मैंने RUHS के बारे में बताया था कि 85 डेज में आप कैसे तैयारी कर सकते हो, तो किस चैप्टर से कैसे क्वेश्चन आते हैं, थ्योरेटिकल किससे आते हैं, न्यूमेरिकल किससे आते हैं, हर सेगमेंट मैंने वहाँ टच किया था। बस आपको वही देखना है कि सर यहाँ पे न्यूमेरिकल आता है किस हिसाब से आता है, सर यहाँ पे थ्योरेटिकल आता है किस हिसाब से आता है, वैसे क्वेश्चंस को आपको टच करना है। तो आपके पास में कोई रेफरेंस बुक हो आप वहाँ से भी डेफिनेटली कर सकते हैं, कोई कंपलसरी नहीं है कि आप टेस्ट सीरीज ज्वाइन करो, बट टेस्ट सीरीज में यह है कि आपको हर चीज़ एक ही जगह पर मिल जाती है कि किस हिसाब से RUHS का एग्जाम आएगा, तो 23 तारीख को हमारा एग्जाम है वो कैसा होगा, वो सारी इन्फॉर्मेशन आपको वहाँ पर मिल जाती है। ठीक है बच्चा पार्टी, तो मिलता है फिर नेक्स्ट वीडियोस के अंदर। पढ़ते रहो, मुस्कुराते रहो और शानदार तरीके से तैयारी करो ताकि एक मेडिकल कॉलेज की सीट हम अपने हाथ में लेके रखें। चलिए बच्चों।